Hello everyone, this is S Swastik and you are watching college guide. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, बहुत सारे बच्चों ने कमेंट करके पूछा कि भैया verification क्या है, कैसे करवाना होगा, कैसे पता चलेगा कि कॉलेज अब मेरे को verification के लिए बुला रहा है, क्या फिर verification की लास्ट डेट क्या है, registration करवाने के बाद verification के लिए कॉलेज मैसेज भेजेगा, ईमेल भेजेगा या क्या करेगा जिससे हमको पता चलेगा कि हमारा verification स्टार्ट हो गया है। ठीक है, इस सारी विषय पे हम बात करेंगे। उसके बाद देखो college कब जाना है तुमको ये बताना होगा, हम इस वीडियो में बताएंगे। दूसरा एक ही DOCUMENTs कौन-कौन से लेके जाने हैं, बहुत बच्चे DOCUMENTs भी गलती कर रहे हैं, ठीक है, उनको दौड़ना पड़ रहा है दोबारा इस चक्कर में, तो आपको इस तरह की परेशानी ना हो, ये सारी इसलिए इस सारी वीडियो हम इस वीडियो में हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। देखो पहली चीज़ registration करवाना, अगर किसी का registration नहीं हुआ है तो उसके लिए मैंने लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, उस पर जाओ, स्टेप बाय स्टेप देखो और गलती मत करना। देखो बहुत सारे बच्चे जो है कॉलेज कोड इन्हें दिया गया था, तीन शायद तीन या चार डिजिट का कॉलेज कोड होता है और पासवर्ड में उन्होंने वही कॉलेज कोड भर दिया। अब देखो इसका क्या हो सकता है वो सब छोड़ो, लेकिन कॉलेज कोड पासवर्ड में नहीं भरना था। registration के पासवर्ड के टाइम एक पाँच डिजिट का तुमको पासवर्ड के लिए मिला था, जो ट्वेंटी जी I D जो तुम्हारी थी उसके साथ आया था, वो भरना था। चलो इस ऐसी गलतियां ना हो इसके लिए वीडियो क्लेरिफिकेशन के साथ देख लो और registration का अपना प्रोसेस कंप्लीट करना। दूसरा, verification के लिए college कब जाना होगा और लास्ट डेट क्या है, कैसे पता चलेगा कि college अब verification के लिए तुमको बुला रहा है। देखो मैं एक मैसेज तुमको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ। ये मैसेज जिस जिस बच्चे को भी आया है उसको अविलंब college जाकर अपना verification कराना है। देखो क्या होता है यहाँ, यहाँ पे आपका नाम होगा X Y Z, your admission has been confirmed in college code, ये code in B S C subject आपका ऑनर्स या पास कोर्स जो भी है, visit here for more details. अब कुछ बच्चों ने क्या किया है कि ये वाला जो उनको कॉलेज कोड दिया है यही पासवर्ड में डाल दिया उन्होंने। पासवर्ड में ये कॉलेज कोड नहीं डालना था, पासवर्ड में जो आपका ट्वेंटी जी I D था आपको उस I D के साथ एक पाँच डिजिट का पासवर्ड दिया गया था, वो पासवर्ड में डालना था। ठीक है, अब जिन्होंने कर दिया है उसका छोड़ो, लेकिन जिन्होंने नहीं किया है registration के ऊपर पूरे डिटेल वीडियो है डिस्क्रिप्शन में, उसको जा करके देखना, उसके बाद सही प्रोसेस से registration करना। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि अभी तक सब लोगों ने registration कर लिया होगा, फिर भी अगर कोई बच गया है तो इस वीडियो को देख करके registration करना। ठीक है, अब देखो जिसका ऐसा मैसेज आ गया है उसको अविलंब college जाना है और college जा करके अपना सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा लेना है, क्योंकि अब उसके बाद देखो डेट जो है ppu की तरफ से देख रहे हो, सेकंड लिस्ट के ऊपर मैंने वीडियो बनाई है जिसमें डेट के बारे में मैं बता दिया है कि सब कब आएगी सेकंड merit list. तो डेट बढ़ाने का कारण क्या था, verification के लिए बच्चे पहुंच ही नहीं पाए, बहुत सारे बच्चों का verification बचा हुआ है अभी, और कितनों का तो verification के बाद डॉक्यूमेंट गलत होने की वजह से कैंसिल कर दिया गया नॉमिनेशन एडमिशन। तो ऐसी स्थिति में जब ये सारी चीज़ें होंगी उसके बाद ही अपना college जो होता है, सभी college अपनी लिस्ट तैयार करेंगे और ये लिस्ट भेज देंगे ppu को। जब ppu को ये लिस्ट भेज देंगे तो ppu इन सब चीज़ को अपडेट करेगा और फिर अपलोड करेगा वापस साइट पोर्टल पे। ठीक है, और ये सब चीज़ें अपडेट हो जाएंगी तब जाके सेकंड merit list आएगी, क्योंकि देखो बहुत सारे बच्चे हैं जो गलत DOCUMENTs दिखा करके एडमिशन ले ले रहे हैं, तो उन वैसे, वैसे बच्चों का नॉमिनेशन कैंसिल किया जाएगा, एडमिशन कैंसिल किया जाएगा। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका DOCUMENTs किसी कारण से मिसप्लेस हो गया तो उनको भी क्या करना है, वो सब सारी चीज़ें देख करके ppu जो है सेकंड merit list जारी करेगा। तो verification न होने के कारण, बहुत सारे बच्चों का verification न होने के कारण सेकंड merit list अभी तक नहीं आई।
इसीलिए अभी देखो verification का डेट जो है मतलब बढ़ा हुआ है, समझ रहे हो। लेकिन फिर भी ये अविलंब जा करके, इस वीडियो को देखने के बाद अविलंब जा करके, अगर रात में देख रहे हो तो दिन में जाना, दिन में देख रहे हो तो जल्दी से जा करके अपना verification कंप्लीट कराओ, क्योंकि verification नहीं करवाने के बाद अगर आपने verification नहीं करवाया तो आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। verification करवाने के दौरान आपको DOCUMENTs वही सारे लेके जाने हैं जो आपने registration के टाइम और एडमिशन के टाइम अपलोड किए थे। अगर DOCUMENTs मैच नहीं हुए तो फिर आपका registration एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। अब मान के चलो किसी का आय या जाति प्रमाण पत्र या आवास प्रमाण पत्र छः महीने से ज़्यादा पुराना हो गया है या एक साल से ज़्यादा पुराना हो गया, लेकिन गलती से उसने वही अपडेट अपलोड कर दिया था, तो वो व्यक्ति अपना जो भी डाला था उस डॉक्यूमेंट वो वही डॉक्यूमेंट लेके जाएगा, ठीक है। ये नहीं कि कोई नया बनवा लिया, न्यू डॉक्यूमेंट सारे लेके चले गए, तो फिर इस स्थिति में भी आपका मैच नहीं होगा और एप्लीकेशन कैंसिल हो सकता है, समझ रहे हो। तो ऐसी गलती नहीं करना, जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया था सेम डिट्टो वही डॉक्यूमेंट लेके जाना है। अब दूसरी बात रही कि लास्ट डेट कब है, तो देखो लास्ट डेट तब तक है जब तक सेकंड merit list नहीं आ जा रही। सेकंड merit list जब आएगी तो समझो कि सेकंड merit list आई है, इसका मतलब सेकंड merit list के लिए काम चला है, तो दो दिन सेकंड merit list जब आई उसके पहले तक ही verification होगा। अविलंब जा करके, मैं पहले ही बता दिया था, फिर बता रहा हूँ, अविलंब जा करके अपना registration करवाओ, ठीक है। क्योंकि देखो college की तरफ से मैसेज आपको भेज दिया गया, अगर मान लो मैसेज नहीं आया है ऐसे केस में तो आप जा करके अपना verification करवा लो, क्योंकि जल्दी से जल्दी जाके verification करवाओ, क्योंकि अगर नहीं करवा पाए तो आपका registration एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। अब DOCUMENTs वही ले जाना जो तुमने अपलोड किए थे, भूल करके भी गलती से भी गलत डॉक्यूमेंट मत लेके जाना, नहीं तो registration और एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। अब देखो जैसे बच्चे कुछ ऐसे भी हैं जो पूछ रहे हैं कि भैया मैंने गलत स्लिप डाउनलोड कर लिया या फिर गलत पासवर्ड डाल के स्लिप डाउनलोड नहीं किया, क्या मेरे को ज़रूरत पड़ेगा तो क्या होगा आगे, पेमेंट सक्सेसफुल का स्लिप मैंने डाउनलोड नहीं किया। देखो वैसे बच्चे भी जा कर के college से ही संपर्क करें और अपने DOCUMENTs लेके जाओगे तो वहाँ पे verification के टाइम ही आपको सारी बात पता चलेगी, ठीक है। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ कि सारे डाउट्स आपके क्लियर होंगे। आप अपने हिसाब से लाइक या डिसलाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि patliputra university से रिलेटेड सही और सबसे सटीक अपडेट आपको मिलती रहे। केवल हम सबसे पहले करने के चक्कर में गलत अपडेट नहीं देते, हम सारे सटीक अपडेट्स देते हैं और सारे सही सही समय पे अपडेट्स देते हैं, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में। Till then stay connected, stay updated with college guide.